भक्तिजनों माताओं भेनों साधर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको अधिक मास के अध्याई तीन की कथा सुनाने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको और पूरे परिवार को पुर्शुत्तम मास अधिक मास की बहुत-बहुत शुपकामनाएं और बधाया भगवान स्री लक्षमी नारायन का भरपूर आशिरवाद आप सभी के जीवन पर नरंतर बना रहें आप सभी सुखी रहें स्वास्त रहें व्यास्त रहें और मस्त रहें निरंतर उन्नति तथा प्रगती को प्राप्त करते रहें। गुषाई जी परम धयाल कीजए श्री गुरुदेव कीजए आज के आनन्द कीजए लाडले लाल कीजए गुरूर ब्रह्मा, गुरुर विश्नु, गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुः साक्षात परभ्रम्ह, तस्मै स्री गुरुवे नमह, स्री अकंड मंडलाकारं, व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै स्री गुरुवे नमहं अज्ञानां तिमिरां धस्य ज्ञानां जन शलाकया चक्षुरून मिलितं येन तस्मै स्री गुरुवे नमहं सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्यदिहेतवे तापत्रे विनाशाय स्रीकृष्णाय वयम्नुमह। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रनतहक्लेशनासाय गोविन्दाय नमो नमह। वरहापीडम्नटवरवपु करणयोह करणीकारं वेब्रद्वासकनककपीशं वेजयन्तिम्चमालां रंध्रान्वेणोड़धरसुधया पूरयन्गोपवरंदै ब्रंदारण्यम्सवपदरमनं प्रावीशतगीतखीर्तिही कस्तूरी तिलकं ललाट पटले वक्षस्थले कोस्तुभं नासाग्रेवर मोक्टिकं करतले वेणों करे कंकनं सर्वांगे हरिचंदनं सुललितं कंठेच मुक्तावलिं गोपस्त्री परिवेस्थितो विजयते गोपालचूडामनिं फूलें दीवरकांतिमेंदु बदनं वरहावतं सप्रियं स्रीवात्सांकमुदार कोस्तुभदरं पीतांबरं सुन्दरं गोपी नाम्नयनोत्पलार्चिततनु गोगोपकं घावरतं गोविंदं कलवेणु वादनपरं दिव्यांग भूशनंभजे करार विंदेन परार विंदं मुखार विंदेन विनिवेश्यंतिम् वतस्य पत्रस्य पुटेश्यानं मालं मुकुंदं मनसास्मरामीं जय जय स्रीराधारमन जय जय नवलकिशोर जय गोपी चित चोर प्रभू जय जय माखन चोर मात मेरी श्रीराधिकां पिता मेरे घनशां इन दोनों के चर्णन में मेरा बारंबार प्रणां मोहिन मूरत शाम की वो मन रही समाई जो महंदी के पात में लाली रही समाई धन योवन एक दिन उड़ जाएंगे जैसे उड़े कपूर मन मूरक तूराम भज क्यों चाटे जगधूर राम कृष्ण दो एक है अंतर नहीं निमेश इनके नयन गभीर है उनके चपल विशेस बुलिये स्रिवंदावन भिहारी लाल की जै गोपाल कृष्ण भगवान की जै कोई तन दुखी कोई मन दुखी कोई धन मिन रहत उदास थोड़े थोड़े सब दुखी सुखी तो केवल राम कुदास इस संसार में कोई भी सुखी नहीं है, कोई तन से दुखी है, शरीर में अनेक और प्रकार की व्याधियां, रोप, पीड़ाएं, नरंतर मनुश्य को सताती रेती है, कोई मन से दुखी है, मानसिक रूप से बहुत परेशान रहते हैं, कोई धन से दुखी है, आर्थिक समस्या प्रत्येक प्रत्येख प्राणी के उपर किसी नी किसी प्रकार का कोई ने कोई दुख बढ़ा हुआ है कोई ने कोई समस्या में या इंसान भरा हुआ है लेकिन इस साल अधिक मासे पुर्षुत्त मासे और सभी को अधिक मास में अधिक से अधिक पुन्य कर्म जरूर करना चाहिए भगवत भजन करना चाहिए भगवान का कीर्टन करना चाहिए प्रभू के नामों का उच्चारन करना चाहिए और कुछ और नहीं कर सकते हैं तो आप सुबह यदी सुर्यों देके पहले पहले उट करके इसनान कर लेंगे और इसनान करने के बाद नारायन, तारायन, पारायन ये तीन कर्म भी यदी कर लेंगे पूरी शद्धा से तो आपके जीवन के जितने भी कष्ट है, संकट है, वो समाप्त हो जाएंगे इस बात के लिए आपको मैं पूरी तरह आश्वस्त करता हूँ अब आप सूच रहे होंगे कि नारायन का मतलब क्या होता है जब हम सुबह इस्तनान करते हैं, उसके बाद प्रत्वी के साक्षा देवता सूर्य नारायन को आप जल अर्पित करें, उसे नारायन कहा जाता है और तारायन का मतलब होता है, सुबह सुबह जब तारे दिखाई दे सुबह चार से छे के बीच में जब हम इस्तनान करते हैं तो हमको आसमान में गगन मंडल में तारे दिखाई देते हैं अज कल वर्षा दीतु है बादल रहते हैं इसलिए तारों का देखना बहुत मुश्किल होता है फिर भी आप आकास मंडल की तरफ सूरी देवता का तारों गणों का ध्यान करते हैं और उनको अर्ग प्रदान करें उसके बाद अधिक मास महात्म कथा का स्रवन करें पुरानों की कथाओं का पारायन करें रामचरित मानस का पारायन करें शीशियू महापुरान का पारायन करे और जो जो भी संभव हो सुके आप को पारायन इस महा करना चाहिए और इस महिने दीबदान भी आपको करना चाहिए पहला दीपक अपने घर के पुजा इस्थल में भगवान के मंदिर में लगाए दूसरा दीपक घर के मुख्ध द्वार पर लगाए और तीसरा दीपक गोशाला में लगाए चोथा दीपक तुलसी जी के समीप लगाए पांचवा दीपक आकाश मंडल में आपको लगाना चाहिए या पीपल के वरक्ष के पास भी आप लगा सकते हैं इस प्रकार दीपदान का कार्य सुबह प्रातकाली इन वेला में और शाम के समय दोनों समय आपको करना चाहिए और यदि संभव हो तो आपको प्रुषुत्तम मास का अधिक मास का वरत भी रखना चाहिए इसमें एक समय भोजन किया जाता है सुबह के समय फलाहार करके शाम को सूर्यास्त के बाद में आप भोजन करें और यदि पूरे महिने वरत रखना उपवास रखना संभव नहीं है तो आप अधिक मास के जो अंतिम के पांच दिन रहेंगे उनमें वरत रखके अधिक मास का पूरा पुन्य प्राप्त कर सकेगे अधिक मास में जूट नहीं बोलना चाहिए गाली गलोच नहीं करना चाहिए लडाई जगडा नहीं करना चाहिए वाद विवाद नहीं करना चाहिए और इस महिने आपको दाड़ी, कटिंग, शेविंग भी नहीं करवाना चाहिए ब्रह्मचरिवरत्ता पालन करते वे पवित्रता के साथ, शुद्धता के साथ में भगवान का नाम संकीर्टन करना और भजन करना, पुन्य करना, दान करना, इस्नान करना, तीर्थ यात्रा करना और परोग कारी कारी करना, गरीबों की सेवा करना, मरीजों को दवाई देना और जितना भी हो सके अच्छा कर्म करे, पुन्य कर्म करे क्योंकि अधिक मास में यदि आप पुन्य कर्म करोगे तो आपको करोड़ो गुना उसका फल मिलेगा और यदि कोई गलत काम करोगे पाप कर्म करोगे तो उतना ही उसका पाप आपको भोगना पड़ेगा इसलिए आप ध्यान पुर्वक इस समय का यापन करे गतीत करे कि हमारे द्वारा कोई भी पाप कर्म न हो, कोई गल्ती न हो, किसी प्राणी को हम न तो सताएं, न मारें, न उसको त्रास दे, न पीडा दे, और घर पर यदि कोई याचक, भिकारी, अथ्वा जर्वत्मन व्यक्ति आए, तो अपनी शद्धा, भक्ति और हैसियत के अनुसार कुछ ने कुछ दान जरूर करे, अधिक मास में लहसुन प्याज नहीं खाना चाहिए, अधिक मास में उड़त की दाल नहीं खाना चाहिए, शहद नहीं खाना चाहिए, कटल की सबजी भी इस महिने आपको सेवन नहीं करना चाहिए, बैंगन नहीं खाना चाहिए, मूली नह आपको करके और पवित्रता का पालन करते वे और इस महिने का व्यतीत आपको करना चाहिए अधिक मास में प्रतिदिन एक अध्याय का एक कथा का एक महत्म कथा का स्रवन किया जाता है तो आज हम आपको अध्याय तीन अधिक मास पुर्शुत्तम मास महत्म की कथा सुना रहे ह इस कथा के अंतरगत अध्याय दो में जो हमने आपको सुनाया था उसकी आगी की कथा हम केते हैं। सुनिये मैं आपसे कहता हूँ। संदुष्ट दुषासन ने खीचा और खीचने के बाद उसके वस्त उतारने लगा। तब भगवान कृष्ट ने उनकी रक्षा की पीछे पांडव राज्य को त्याग करके काम्यक वन में चले गए। वहां अत्यंत कलेश्य युक्त विवन के फलो को खा करके अपना समय अपना जीवन व्यतीत करने लगे। जैसे जंगली हातियों के शरीर में बाल रहते हैं उसी प्रकार पांडवों के शरीर में बाल हो गए। इस प्रकार दुखित पांडवों को देखने के लिए भगवान देव की सुत मुन्जियों के साथ काम्यक वन में गए। उन भगवान को देख करके मुरत शरीर में पुनह प्राण आ जाने की तरह युद्धिष्टेर भीमसेन अर्जुन नकुल सहदेव प्रेम विब्बल होकर के सहासा उट खड़े होए। और प्रीती से भगवान शिक्रिष्ण के गले मिले। और भगवान कृष्ण के चरण क प्रेमलों में भक्ती से नमस्कार करने लगे। द्रोपती ने भी धीरे धीरे वहां आ करके आलस से रहितो करके भगवान को शिग्रता पुर्वक प्रनाम करके नमस्कार किया। उन दुखित पंड़वों को मरक्य चर्म के वस्त्रों को पहने देख और समस्त शरीर में धू दुल लगी हुई रूखा शरीर चारों तरब बाल बिखरे हुए हैं। द्रोपती को भी उसी प्रकार दुरवल शरीर वाली और दुखों से घीरी हुई देखा। इस तरह दुखित पंड़वों को देख करके वे अत्यंत दुखी हुए। भक्त वत्सल भगवान दृत्रा दुखाल के कराल मुख की तरह मुखवाले धड़कती हुई प्रलाई की अगनी के समान उठे हुए। उठों को दात के नीचे जोड से दबा कर तीनों लोकों को जला देने की तरह ऐसे उदबत एवं जैसे स्री सीता जी के वियोग से संतप्त भगवान स्री राम चंद्र को रावन पर जैसा कुरोध आया था। उसी प्रकार से कुर्द भगवान को देख करके कापते हुए ध्रतरास्ट भीम अर्जुन नकुल सहदेव कृष्ण को पसंद करने के लिए द्रोपती धर्मराज जथा और लोगों से भी अनुमोदित होकर शीगर ही हाज जोड करके उन मैं जगत के बाहर नहीं हूँ आप ही जगत की रक्षा करने वाले हैं ये प्रभो क्या मेरी रक्षा आप न करेंगे जिनके नेत्र के देखने से ही ब्रह्मा का पतन हो जाता है उनके क्रोध करने से क्या नहीं हो सकता है ये कौन जानता है कि क्या होगा है संघार करने वाले क करोत का संगहार कीजिये. हे ताथ के पाथ हे जगत पते आप एसे महा पुरशो के क्रोत से प्रदे हो जाता है. संपू नकत्यु को जानने वाले सर्व वस्तू के कारण के कारण विद और वैदांग के बीच के बीच आप साकषात स्री कृष्ण है. मैं आपके चरनों की आपकी वंदना करता हूँ आप इश्वर है इस चरा चरात्मक संसार को आपने उत्पन किया है सर्व मंगल के मांगल लिहे और सनातन के आप आदी बीज रूप है इसलिए एक के अपराज से अपने बनाए समस्त विश्व का आप नास कैसे करेंगे कौन भला ऐसा होगा जो मच्चरों को जलाने के लिए अपने घर को जला देता हो स्री नारैन बोले कि दूसरों की वीरता को मर्दन करने वाले अर्जुन ने भगवान से इस प्रकार निवेदन करके उनको प्रणाम किया सूजी महराज बोले कि स्री कृष्ण जी ने अपने क्रोथ को शांत किया और स्वयम भी चंद्रमा की तरह शांत हो गए इस प्रकार भगवान को शांत देख करके पांडव स्वस्त और प्रसन हुए प्रेम से प्रसन मुख एवं प्रेम विब्बल हुए सब ने भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम किया और जंगली कंद मूल फल आदी से उनकी पूजा की उनकी सेवा की नारायन बोले तब शरण में जाने योग्य भक्तों की उपर कृपा करने वाले परब्रम्भ परमात्मा स्री कृष्ण को प्रसन जान करके विशेष प्रेम से भरे हुए नम्र अर्जुन ने बारम भार प्रभु के चरणों में गिर करके उनको नमस्कार तथा प्रणाम किया और जो प्रश्ण आपने हम से किया वही प्रश्ण उन्होंने परब्रम्भ परमात्मा स्री कृष्ण से किया इस प्रकार अर्जुन का प्रश्ण सुन करके स्रीकृष्ण चण मात्र मन से सोच करके अपने सुरत बर्ग पांडवों को और व्रत को धारण की हुई द्रोपती को आस्वासन देते हुए वक्ताओं में स्रेष्ठ स्रीकृष्ण पांडवों से हितकार वचन बोले भगवान श्री कृष्ण ने बोले कि हे राजन, हे महाभाग, हे विबत्सो, आप मेरा वचन सुनो आपने यह प्रश्ण अपूर्व किया है, आपको उत्तर देने में मुझे उत्सा नहीं हो रहा है इस प्रश्ण का उत्तर गुप्त से भी गुप्त है, रिश्यों को भी नहीं विदित है फिर भी हे अर्जुन, मित्र के नाते अत्वा तुम हमारे भक्त हो इस कारण से हम कहते हैं, हे सुबरत वह जो उत्तर है वह अति उग्र है अतह क्रम से सुनो, चेत्रादी जो बारह मास, निमेश महिनों के दिनों, पक्ष घडियों प्रहर, त्री प्रहर, छह रित्युय, मुख, मुहुर्त दक्षनायन और उत्तरायन, वर्ष चारो युग, इसी प्रकार परार्ध तक जो काल है, वह सब और नदी, समुद्र, ताल कुवा, बावडी, गड़े, सोते, लता, ओजदिया, व्रक्ष बांस, आदी, पेड, वन की ओजदिया, नगर, गाउ, परवत, पुरिया, ये सब मूर्ती वाले हैं, और अपने गुनों से पूझे जाते हैं, इनमें ऐसा कोई अपूर्व व्यक्ति नहीं हैं, जो अपने अ अधिष्ठात्र देवता के योग के महात्र से ये सब सोभाग्यवान हैं, भगवान कहते हैं कि है पांडो नंदन एक समय अधी मास उत्पन हुआ, उस उत्पन हुए असहाय निंदित मास को सब लोग बोले कि यह मल मास सूरी के संक्रांती से रही थे, अतह पुझने योग यह मास मल रूप होने से चूने योग नहीं है, और शुवकारियों में अगराईय है, यहने इसका ग्रहन नहीं किया जाता है, इस प्रकार के वचनों को लोगों के मुख से सुनकर के यह मास निरुद्योग्य प्रभावरहित दुख से घिरा हुआ, अतिकिन्नमन चिंता से ह ग्रस्त मन होकर व्यथीत रधय से मरनासन की तरह हो गया, फिर वह धैर्य धारन करके मेरी शरण में आया, है नर वेकुंठ भवन में जहां में रहता था, वहां पहुचा, और मेरे घर में आकर मुझ परम पुर्शोत्तम को इसने देखा, उस समय अमुल्य रतनों से जडित स स्वर्ण के सिंगासन पर बैठे मुझ को देख करके या भूमी पर सास्टांग दंडवत करके हाथ जोड़ करके नेत्रों से बराबर आशूओं की धारा बहाता हुआ, धैर धारन करके गदगद वानी से मेरे सामने बोला, सुझ जी भाहराज बोले कि इस प्रकार महामुनी बद्री नात कथा कह करके चुप हो गए, तब नारायन के मुख से कथा सुन करके भक्तों के उपर दया करने वाले नारद मुनी पुना बोले। नारज जी कहते हैं कि इस प्रकार अपनी पून कलासे विराजमान भगवान विष्णू के निर्मल भवन में जाकर के भक्ती द आपों को दूर करने वाले, योगियों को भी शिग्र न मिलने वाले, जगत को अबय वर्दान देने वाले। ब्रह्मा स्वरूप मुकुंद जहां पर थे, उनके चरण कमलों की शरण में आया हुआ अधिमास क्या बोला। श्री ब्रहन नारदिय पुराणे पुरुषोत तम्मास महात्मे त्रतियो अध्याय स्री कृष्ण चरण अरपनमस्तू बोलिये स्री कृष्ण चंद्र भगवान की जए गोपाल्य कृष्ण भगवान की जए अच्चुतं केशवं रामनारायनं कृष्ण दामूदरं स्री धरम आदवं गोपिका वल्लभं स्री जानिकी नायकं स्री रामचंद्रम भजे जानिकी मनोहरं सर्वलोक नायकं स्री शंकरादि सेवितं पुन्य नामकिर्ब्तन राम रामराम राम नामत आयकं। रामा कृष्णा वासुदेवा भक्ति मुक्ति दायेकम। बोलिये स्री लक्ष्मी नारायन भगवान की जाए, स्री ब्रंदावन विहारी लाल की जाए, गुपाल कृष्ण भगवान की जाए, स्री गिराज धरन की जाए, स्री गोबर्धन नाथ भगवान की जाए, स्री शाम सुन्दर्यम ने महराणी की जै जगत गुरु श्री बलभाधी सी की जै गुसाई जी परम दयाल की जै स्री गुरुदेव की जै लाडले लाल की जै आज के आनंद की जै धर्म की जै हो अधर्म का नाशो प्राणियों में सद्भाव ना हो विश्व का कल्यान हो सनातन धर्म की जै हो गो माता की जय हो, नगर भस्ती की जय हो, आज के आनंद की जय हो, कल के आनंद की जय हो, परसो के आनंद की जय हो, बरसो बरसो के आनंद की जय हो, उम नमह पार बती पते हर हर महा देवा हर, का लहर कंटकार, दुकार दारिद रहर, आनंद की लहर कर, भक्त जनो मताओं बेहनो यदिया पुर्शुत्तम मास अधिक मास के निमित कथा की दक्षिना प्रदान करना चाते हैं मालपुआ दान करना चाते हैं या कोई भी दानपुण्य अपनी ओर से पुर्शुत्तम माह के निमित करवाना चाते हैं करना चाते हैं तो इसे तू अपना नाम और गोत्र हमें वाटसेप के माद्यम से भेजे इसे तू नगद राशी हमारे गूगल पे फोन पे अथवा पेटियम नंबर के माद्यम से भेज करके अधिक मास पुरशुतम मास का संपोर्ण अपने लाप आप प्राप्त कर सकते ही सांथ ही आप सभी से नोरोध है कि इस ग्यानवर्दक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सबस्क्राइब अभश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद